नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब channel Prince education point पर। दोस्तों, आर्मी ऑर्डिनेंस कॉर्प्स कोर्स की तरफ से आप सभी के लिए एक रिक्रूटमेंट निकाली गई है दोस्तों, जिसमें आपके ट्रेड्समैन और डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट आप सभी की रहने वाली हैं। दोस्तों, इसके बारे में हम बात करेंगे, इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस क्या क्या होती है, कौन कौन कैंडिडेट इसमें आवेदन कर सकते हैं, क्या इसकी क्वालिफिकेशंस होती है, कौन कब तक आप लोग अप्लाई कर पाओगे, लास्ट डेट क्या रहेगी, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगा, एग्जाम में आप सभी के क्या क्या पूछा जाता है, ये सारी डिटेल्स मैं आप सभी को डिटेल में बताने वाला हूँ। तो आप सभी इस Video को कंप्लीट देखिएगा। अगर आप लोग Army Ordinance Corps में आप लोग अपना फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं तो आप लोग कर सकते हैं। एक बार Video कंप्लीट देख लेंगे तो सब कुछ आप सभी के समझ में आ जाएगा। तो चलिए Video को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, अगर आप इसी तरह की अपडेट पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस करें, जिससे कि आने वाली हर Video की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल पाए। चलिए दोस्तों, Video को स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। दोस्तों, सबसे पहले आप लोग देख सकते हैं Army Ordinance Corps recruitment 2023 आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। इसके बारे में जब सबसे पहले बात करते हैं पोस्ट नेम के बारे में, तो आपकी जो पोस्ट रहेगी वो आपको ट्रेड्समैन मैट और फायरमैन की आपकी पोस्ट रहने वाली है। ठीक है, एडवर्टाइजमेंट नंबर आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ये आपका एडवर्टाइजमेंट नंबर रहने वाला है। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट के बारे में बात करें तो देखिए सत्रह सौ तिरानवे पोस्ट इसमें रहने वाली हैं। क्वालिफिकेशन इसमें क्या मांगा गया है जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। अगर कोई भी टेंथ पास कैंडिडेट है तो वो इसमें आवेदन कर सकता है। ऑल ओवर इंडिया से आप लोग आवेदन कर पाएंगे। इसकी सैलरी के बारे में बात करें तो सैलरी जो आपकी रहने वाली है वो आपकी अठारह हज़ार से लेके उन्नीस हज़ार नौ रुपये तक आपका नौ सौ रुपये तक आपकी सैलरी इसमें रहने वाली है। अप्लाइंग की लास्ट डेट जो रहने वाली है वो आपकी सत्रह फरवरी रहेगी, क्योंकि ऑलरेडी इसके एप्लीकेशन फॉर्म ऑनलाइन चल रहे हैं। ऑनलाइन मोड में आपको आवेदन करना है। ठीक है, ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे भी दूंगा और ऑनलाइन करने का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल करा दूंगा। ठीक है, अब मैं बात करता हूँ इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। तो देखिए, आप लोग जानते होंगे बहुत से कैंडिडेट इसके बारे में, तो इसके ऑलरेडी इसके एप्लीकेशन फॉर्म चल रहे हैं। अट्ठाईस जनवरी से इसके एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। इसकी जो लास्ट डेट रहेगी वो आपकी सत्रह फरवरी रहने वाली है। एग्जाम डेट अभी नोटिफाई नहीं सुन की दिखा रहा है यहाँ पे। ठीक है, एग्जाम एप्लीकेशन फीस के बारे में बात करें तो देखिए जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए जो फीस रहेगी वो आपको हंड्रेड रुपीज़ पेमेंट करना होगा और पीडब्ल्यूडी जनरल और एस सी एस टी के लिए कोई भी पेमेंट यहाँ पे नहीं करना है। ठीक है, आगे मैं बात करता हूँ एज लिमिट के बारे में। तो एज लिमिट जो काउंट की जाएगी वो आपकी जो लास्ट डेट है उसी से आपकी एज लिमिट काउंट की जाएगी। मीन्स आपकी सत्रह फरवरी को ही एज लिमिट काउंट की जाएगी। मिनिमम एज जो आपकी होनी चाहिए वो आपकी अठारह साल होनी चाहिए, मैक्सिमम आपकी पच्चीस साल होनी चाहिए। अगर आप लोग एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं, ठीक है, अगर आप लोग एस सी और एस टी से बिलोंग करते हैं तो आपको पाँच साल की छूट दी जाएगी यहाँ पे। और जो भी कैंडिडेट देखिएगा ओबीसी से बिलोंग करते हैं, ठीक है, ओबीसी से जो कैंडिडेट बिलोंग करते हैं उसको यहाँ पे तीन साल की छूट दी जाती है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। ठीक है भाई, आगे मैं बात करता हूँ Army Ordnance Corps recruitment of vacancy detail के बारे में। तो देखिए यूआर की जो वैकेंसी रहेंगी वो आपको यहाँ पे देख सकते हैं। ट्रेड्समैन मैट में आपकी पाँच सौ आठ रहेंगी, फायरमैन में आपकी दो सौ बाईस टोटल इसमें जो पोस्ट रहने वाली है वो आपकी सात सौ तीस पोस्ट रहेंगी। ठीक है, सेम ऐसे ई डब्ल्यू एस में भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कैटेगरी वाइज डिवाइडेड है, ओबीसी में भी ऐसे ही डिवाइडेड है। तो जिस भी कैटेगरी से आप लोग आते हैं उसी कैटेगरी की आप लोग पोस्ट देख सकते हैं। टोटल पोस्ट मैंने आपको बताया, ट्रेड्समैन में आपकी बारह सौ उनचास पोस्ट हैं और बाकी जो पोस्ट है, उसके लिए आपकी पाँच सौ चवालीस पोस्ट है। टोटल नंबर ऑफ़ पोस्ट के बारे में बात करें, सत्रह सौ तिरानवे पोस्ट आप सभी की रहने वाली हैं। स्टेट वाइज आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि कौन सा आपका जोन आता है, वो भी आपको यहाँ पे दिख जाएगा, ठीक है। आप लोग अपने जोन के हिसाब से देख सकते हैं। मान लो ईस्टर्न जोन में आपके कौन कौन से राज्य आते हैं, असम, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश आते हैं, उनमें फायरमैन की पोस्ट कितनी है, सिक्सटी नाइन है। और ट्रेड्समैन मैट के बारे में बात करें तो वन थर्टी नाइन पोस्ट इसमें रहने वाली है। इसी तरीके से आप लोग यहाँ पे वेस्टर्न रीजन का भी देख सकते हैं, तो रीजन वाइज आपको यहाँ पे देख सकते रखे हैं और रीजन वाइज ही आपकी वैकेंसी भी यहाँ पे अनाउंस की रखी है, ठीक है, जो कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे अच्छे से। एक बार अच्छे से देख लो आप जहाँ से भी बिलोंग करते हैं, ठीक है। राजस्थान, गुजरात वाले यहाँ पे देखेंगे जिनकी आपका उतनी इतनी वैकेंसी आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। सेम आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं सेंट्रल वेस्ट में भी यूपी हो गया, एमपी हो गया, उत्तराखंड, राजस्थान के बारे में बात करें तो वो आपका यहाँ पे कितना वैकेंसी है, उनतालीस और आपका छियासठ, ठीक है। इसी तरीके से आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। आगे मैं बात करता हूँ, देखिएगा फायरमैन पोस्ट के लिए यहाँ पे दे रखा है, सिंपली आपको टेंथ पास होना चाहिए, ठीक है। आपका टेंथ पास अगर आपने कर रखा है तो आप इसमें आवेदन कर पाओगे, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। आगे मैं बात करता हूँ ट्रेड्समैन मैट के लिए भी सिंपली आपका टेंथ पास कंप्लीट होना चाहिए, ठीक है। अगर आपने टेंथ पास कर रखा है तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। आगे मैं बात करता हूँ, देखिएगा ट्रेड्समैन मैन के लिए जो सैलरी रहने वाली वो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं अठारह हज़ार से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये तक रहेगी। अगर आप लोग फायरमैन के लिए आवेदन करते हैं तो फायरमैन के लिए जो आपकी सैलरी रहने वाली है वो आपकी रहेगी उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर छः तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये तक आपकी सैलरी इसमें रहने वाली है। बात करते हैं इसके सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में, तो सिलेक्शन प्रोसीजर जो है सबसे पहले आपका P T P S T होने वाला है, मीन्स आपका फिजिकल होगा, प्रैक्टिकल होगा, स्किल टेस्ट होगा, ठीक है। जो भी आपकी पोस्ट है उसी के अकॉर्डिंग आप सभी का होने वाला है। देन जब आप अपना P T P S T जो भी अपना क्वालिफाई कर जाते हो उसके बाद आपका क्या होगा, रिटर्न एग्जामिनेशन, ठीक है। उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, देन आपका फाइनल मेडिकल होने वाला है, ठीक है। ये सभी प्रोसेस होने के बाद आपकी फाइनल ज्वाइनिंग हो जाएगी। आगे मैं बात करता हूँ, देखिए ट्रेड्समैन मैट के लिए जो आपका ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो कि बायलिंगुअल रहते हैं, हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आप सभी के रहते हैं, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ठीक है भाई। आगे मैं बात करना चाहूँगा, देखिए वन पॉइंट टू की नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे रखा गई है, वन बाई फोर की नेगेटिव मार्किंग इसमें होगी, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। आगे मैं बात करता हूँ एग्जाम पैटर्न के बारे में, तो देखिए रीजनिंग से जो आपके क्वेश्चन आने वाले हैं पच्चीस क्वेश्चन आएंगे, पच्चीस नंबर के रहेंगे। साथ ही बात करते हैं एप्टीट्यूड का मतलब है न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड मीन्स मैथमेटिक्स से पच्चीस क्वेश्चन आएंगे, पच्चीस नंबर के रहेंगे। बात करते हैं जनरल अवेयरनेस और जनरल इंग्लिश के बारे बारे में बात करें तो फिफ्टी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, फिफ्टी मार्क्स के रहने वाले हैं। टोटल बात करते हैं जनरल अवेयरनेस से और पचास क्वेश्चन आएंगे जो कि पचास नंबर के रहेंगे, ठीक है। टोटल इसमें वन फिफ्टी क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं जो कि वन फिफ्टी मार्क्स के रहेंगे, जिसमें आपको दो घंटे का यहाँ पे टाइमिंग दिया जाएगा और वन बाई फोर की इसमें नेगेटिव मार्किंग है जो कि इसके बारे में आप लोग अच्छे से जानते ही हैं, ठीक है। आगे मैं बात करता हूँ, देखिए यहाँ पे और क्या क्या दे रखा है जो कि आप लोग यहाँ पे नहीं रखे हैं। रीजन वाइज आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे। आप जिस भी जोन जोन रीजन से आते हैं अपना रीजन देख सकते हैं, इसमें दे रखे हैं। चाहें तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें, उसी हिसाब से आपको उसी जोन में आपको अप्लाई करना है, ठीक है। आगे मैं बात करता हूँ, देखिएगा और यहाँ पे क्या क्या दे रखा है और स्टेट बता रखे हैं, कौन सा स्टेट है, कौन सा सिटी क्या है, कहाँ पे आता है, वो चीज़ें आपके यहाँ पे दे रखी हैं, ठीक है। आप इसके सिलेबस के बारे में आपको जनरल इंटेलिजेंस का रीजनिंग का सिलेबस आपको सामने दिख रहा है, ठीक है। आगे मैं बात करता हूँ इंग्लिश इंग्लिश का सिलेबस भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। इंग्लिश में आपका देखिए वोकेबलरी हो गया, सेंटेंस स्ट्रक्चर हो गया, सिनोनिम, एंटोनिम और करेक्ट यूजेस और हिज हर, ऐसे नॉर्मल सा आपका हिंदी इंग्लिश दे इंग्लिश दे रखा है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पे दे रखा है आपका न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड आपका दे रखा है, जो भी चैप्टर वाइज आपको यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। नंबर सिस्टम हो गया, कंप्यूटेशन एंड होल नंबर हो गया, डेसिमल फ्रैक्शन और relationship between number, fundamental arithmetic operation, percentage, ratio and proportion, average, interest, profit and loss, discount, use of tables and graph आपका मेंसुरेशन हो गया, टाइम एंड डिस्टेंस हो गया, ratio and proportion and time and work से आपसे मेरे मैथ्स में क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं, ठीक है। सेम ऐसे ही आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, जनरल अवेयरनेस से भी आपका यहाँ पे दे रखा है कुछ कुछ आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे, ठीक है। ये सब चीज़ों को आपको अच्छे से देख लेना है, हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमी, ज्योग्राफी, जनरल स्पोर्ट्स और जो सारी चीज़ें हैं वो आपको यहाँ पे मिल जाएंगी, ठीक है। आगे बात करते हैं, देखिए इस एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में मैंने आपको बता दिया है, आप ऑनलाइन फॉर्म इसके आवेदन कर सकते हैं, ठीक है भाई। तो इसके एप्लीकेशन फॉर्म आपके स्टार्ट हो चुके हैं, इसका नोटिफिकेशन आपको मैं नोटिफिकेशन Telegram Channel पे फॉरवर्ड करा दूंगा। नोटिफिकेशन आपको Telegram Channel पे हमारे पे मिल जाएगा। Telegram Channel का नाम है PRINCE EDUCATION POINT, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल करा दूंगा टेलीग्राम का भी, जहां से आप नोटिफिकेशन पढ़ सकते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म का लिंक साथ ही मैं बात करूंगा, देखिएगा आपको ऑनलाइन आवेदन करना है, ऑनलाइन फॉर्म का आपको लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल करा दूंगा और ऑफिशियल वेबसाइट का भी, जहाँ से जाके आप इसको डाउनलोड कर पाओगे, ठीक है। मेरे हिसाब से आप सभी के लिए Video अच्छा लगा होगा दोस्तों, हेल्पफुल भी लगा होगा दोस्तों। Video अच्छा लगा, हेल्पफुल लगा है तो ज़्यादा कुछ नहीं कहूँगा, प्लीज़ Video को लाइक कर दीजिएगा, शेयर करें सभी दोस्तों में और कमेंट करके जो बताएं आपको Video कैसी लगी। अगर आपको सच में Video हेल्पफुल लगी हो, अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस करें, जिससे कि आने वाली हर Video की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल पाए। चलिए दोस्तों, बाकी मिलते हैं किसी नेक्स्ट Video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।